हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel vishal Gautam 783 पर। आज है 7 July 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 7 July 2023 के daily current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में football tournament SAFF championship 2023 का खिताब किसने जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत। तो हाल ही में football tournament SAFF championship 2023 का खिताब भारत ने जीता है। भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम ने SAFF championship 2023 के फाइनल मुकाबले में कुवैत को 5-4 से हराकर नौवीं बार यह खिताब जीता है। SAFF का पूरा नाम है South Asian Football Federation. SAFF football championship एक द्विवार्षिक अंतर अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट है जो दक्षिण एशियाई देशों की राष्ट्रीय टीमों द्वारा खेला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2023 में इसरो द्वारा चंद्रमा पर अपना तीसरा मिशन चंद्रयान 3 किस रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option B, LVM MK third. तो 2023 में इसरो द्वारा चंद्रमा पर अपना तीसरा mission Chandrayaan 3 LVM MK third rocket से लॉन्च किया जाएगा। LVM का पूरा नाम है लॉन्च व्हीकल मार्क 3। यह सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया जाएगा और चंद्रयान 3 के लैंडर का नाम विक्रम होगा और रोवर का नाम प्रज्ञान होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिछड़े वर्ग की महिलाओं में आत्मनिर्भर बनाने के लिए सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने वर्ष 2023 में किस योजना को शुरू किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नई स्वर्णिमा योजना। तो पिछड़े वर्ग की महिलाओं में आत्मनिर्भर बनाने के लिए सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने वर्ष 2023 में नई स्वर्णिमा योजना को शुरू किया है। इस योजना के तहत पिछड़े वर्गों की महिला उद्यमियों के लिए 2 लाख रुपए तक का लोन 5% ब्याज दर पर उपलब्ध करवाया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्पेस एजेंसी ने डार्क मैटर का अध्ययन करने के लिए यूक्लिड टेलीस्कोप सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ई एस ए। तो E S A space agency ने डार्क मैटर का अध्ययन करने के लिए यूक्लिड टेलीस्कोप सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया है। इस टेलीस्कोप के जरिए वैज्ञानिक ब्रह्मांड के 10 अरब प्रकाश वर्ष के विस्तृत क्षेत्र में फैली अरबों गैलेक्सी का त्रिआयामी नक्शा बनाया जाएगा। यह टेलीस्कोप पृथ्वी से करीब 15 लाख किलोमीटर की दूरी पर दूसरे लैग्रेंज पॉइंट पर जाकर स्थापित होगा और इसके अवलोकनों से डार्क मैटर और डार्क ऊर्जा के रहस्यों को भी सुलझाने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन यानी एफ ए ओ के फिर से महानिदेशक कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option A, Q Dong you. आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये है क्यू डोंग यू और यही संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन के फिर से महानिदेशक बने हैं। एफ ओ, एफ ए ओ का पूरा नाम है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। यह एक संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी है। एफ ए ओ की स्थापना कब हुई थी? 16 अक्टूबर 1945 को और इसका मुख्यालय रोम यानी इटली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन का नया स्थायी सदस्य बना है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ईरान। तो ईरान देश शंघाई सहयोग संगठन का नया स्थायी सदस्य बना है। ईरान औपचारिक तौर पर शंघाई सहयोग संगठन यानी एस सी ओ का पूर्ण सदस्य बन गया है। अभी तक एस सी ओ में 8 सदस्य देश शामिल थे, जिनमें चीन, रूस, भारत, पाकिस्तान और 4 मध्य एशियाई देश कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान शामिल हैं। अब शंघाई सहयोग संगठन यानी एस सी ओ की स्थापना कब हुई थी? 2001 में। और भारत इसका सदस्य कब बना? 2017 में। अब ईरान जो देश है, ईरान की राजधानी क्या है? तेहरान। ईरान की मुद्रा क्या है? रियाल। और ईरान के राष्ट्रपति कौन हैं? इब्राहिम रईसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2024 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ब्राजील। तो 2024 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता ब्राजील देश करेगा। जी ट्वेंटी का पूरा नाम है ग्रुप ऑफ ट्वेंटी। इसकी स्थापना कब हुई थी? 26 सितंबर 1999 को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय साइबर समन्वय केंद्र यानी एन सी एस सी के नए प्रमुख कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option A general M U Nair. तो राष्ट्रीय साइबर समन्वय केंद्र के नए प्रमुख जनरल एम यू नायर बने हैं। एन सी एस सी का पूरा नाम है national cyber security coordinator. Next question है, किस राज्य सरकार ने 17 जुलाई से सड़क सुरक्षा पखवाड़ा अभियान शुरू करने की घोषणा की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने 17 जुलाई से सड़क सुरक्षा पखवाड़ा अभियान शुरू करने की घोषणा की है। इसका उद्देश्य सड़क दुर्घटनाओं की संख्या को कम करना और यातायात नियमों के बारे में लोगों में जागरूकता बढ़ाना है। अब उत्तर प्रदेश जो राज्य है इसकी राजधानी क्या है? लखनऊ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन हैं? योगी आदित्यनाथ। और राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए देवदत्त चंद। तो हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा के नए एमडी और सीईओ देवदत्त चंद बने हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा की स्थापना कब हुई थी? 20 जुलाई 1908 को। और इसका मुख्यालय कहाँ है? बड़ोदरा, जो कि ये गुजरात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय सशस्त्र बल तरंग शक्ति बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास का मेजबान है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारतीय वायुसेना। तो भारतीय वायुसेना तरंग शक्ति बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास का मेजबान है। इसमें 12 देशों की वायुसेनाएं शामिल होंगी और यह भारत के आयोजित होने वाला सबसे बड़ा हवाई अभ्यास होगा। इसका उद्देश्य भाग लेने वाली वायुसेनाओं के बीच सैन्य सहयोग को मजबूत करना और संयुक्त अभियानों में तालमेल को बढ़ाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गेमिंग प्लेटफॉर्म जुपी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कपिल शर्मा। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं कपिल शर्मा और यही <clears throat> गेमिंग प्लेटफॉर्म जुपी के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, विदेशी श्रमिकों के लिए किस देश ने जून 2023 में डिजिटल खाना बदोश रणनीति शुरू की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन सी कनाडा। तो विदेशी श्रमिकों के लिए कनाडा देश ने जून 2023 में डिजिटल खाना बदोश रणनीति शुरू की है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में महाराष्ट्र के नए उप मुख्यमंत्री कौन बने हैं?
इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।